जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है Mr.Scalper की एक और नई वीडियो में और मैं हूं आप सभी का दोस्त संचित। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Yes Bank को लेकर। तो फाइनली Yes Bank में हमें धमाकेदार तेज़ी जो है वो देखने को मिल चुकी है। Yes Bank में क्या-क्या डेली अपडेट आई है उन सभी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो भाई जल्दी से जाओ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो। कोई भी डेली या लेटेस्ट अपडेट होगी वो मैं आपको उसमें सबसे पहले बता दूंगा। साथ ही में अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं, नहीं किया है तो भाई सब्सक्राइब कर लो। कोई भी आपके शेयर से रिलेटेड कोई भी आपका क्वेरी हो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखते हैं, मैं आपके शेयर को रिलेटेड वीडियो जो है इस वीकेंड पे काफ़ी सारे जो बनाने ही वाला हूँ, तो आपके रिलेटेड शेयर जो भी होगा उसके बारे में भी मैं आपको बता दूंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आज फाइनली Yes Bank में अपर सर्किट लगा है, मतलब ज़बरदस्त तेज़ी हमें देखने को मिली है Yes Bank में, जो कि बहुत पॉजिटिव चीज़ हम बोल सकते हैं। अगर आप देखें, एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको टेक्निकली दिखाऊंगा, मगर उससे पहले कुछ लेटेस्ट अपडेट जो Yes Bank को लेकर है उन चीज़ों के बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले चीज़ अगर आप Yes Bank को लेकर देखें तो लेटेस्ट अपडेट जो छपी है मनी कंट्रोल में, उसमें आप देख सकते हैं कि डीसीबी बैंक और Yes Bank इस वक्त बेस्ट इंटरेस्ट रेट जो है वो आपको प्रोवाइड कर रहे हैं six point five seven five percent का इंटरेस्ट रेट डिपॉजिट पर। अब आपको पता है Yes Bank की अगर हमने क्वार्टर थ्री की रिपोर्ट देखी थी उसमें आपने एक चीज़ जो है वो नोटिस करी होगी, Yes Bank में जो डिपॉजिट है प्रॉफिट अच्छा इंप्रूव हो रहा है, इंटरेस्ट रेट अच्छा इंप्रूव हो रहा है, बाकी सब चीज़ें बढ़िया है, बढ़िया से इम्प्रूवमेंट आ रही है। मगर एक ही चीज़ जो अगर आपने मेरी लास्ट वीडियो देखी होगी उसमें मैंने आपको बताया था कुछ रेटिंग एजेंसी ने Yes Bank को जो है, अ, सेल रेटिंग दी है और टारगेट काफ़ी नीचे के दिए हैं। वो क्यों दिए हैं? वो इस वजह से दिए हैं क्योंकि Yes Bank के डिपॉजिट कम हुए हैं। अगर आप देखें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस तो आठ परसेंट डिपॉजिट बढ़े हैं, मगर ट्वेंटी नाइनटीन से ट्वेंटी ट्वेंटी का अगर ईयर कंपैरिजन करते हैं तो बारह परसेंट डिपॉजिट जो है वो घटे हैं। तो इसी के मद्देनज़र Yes Bank ने अपना जो इंटरेस्ट है टैक्स सेविंग डिपॉजिट्स पर वो बढ़ा दिया है और इस वक्त मार्केट में इस Yes Bank और डीसीबी बैंक से बढ़िया इंटरेस्ट रेट कोई नहीं दे रहा है। एसबीआई अगर आप देखें तो लगभग एक पॉइंट दो परसेंट, एक पॉइंट तीन परसेंट के आसपास जो है कम इंटरेस्ट रेट प्रोवाइड करवा रहा है। तो बहुत अच्छी चीज़ है ये Yes Bank के लिए और स्पेशली Yes Bank के डिपॉजिट्स के लिए, क्योंकि डिपॉजिट बढ़ेगी तभी उस पर Yes Bank जो है आगे लोन दे पाएगा और उसी से उसको जो है वो कमाई हो पाएगी। सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है जो कि आज की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ बन के सामने आ रही है। दूसरी चीज़, दूसरी चीज़ अगर आप बात करें तो एक बड़ी न्यूज़ सामने निकल के आई है, वो है इकोनॉमिक सर्वे से रिलेटेड। अब इकोनॉमिक सर्वे में ये कहा गया है कि आरबीआई का जो ए क्यू आर है, एसेट क्वालिटी रिव्यू का जो सेक्शन है उसकी लापरवाही की वजह से Yes Bank और लक्ष्मी विलास बैंक में जो ये स्पिल आउट हुआ है, ये सारी चीज़ें हुई हैं। तो मतलब अगर इकोनॉमिक सर्वे आरबीआई के जो इसमें जो भूमिका है उसके ऊपर सवाल उठा रहा है कि आरबीआई का जो ये वाला सेक्शन है, एसेट क्वालिटी रिव्यू वाला जो सेक्शन है, उसने अच्छे से काम नहीं किया, अच्छे से नज़र नहीं रखी चीज़ों पर, इस वजह से Yes Bank और लक्ष्मी विलास बैंक में हमें गिरावट देखने को मिली है। क्योंकि ये बहुत एक हम बोल सकते हैं Yes Bank और इनके लिए राहत की बात है कि भाई ब्लेम अब आरबीआई के ऊपर जा रहा है, डायरेक्ट इसमें बैंकों की और उसकी गलतियाँ नहीं निकाली जा रही हैं, क्योंकि कोई भी आप अगर बोलें तो नेगेटिव न्यूज़ में कोई भी बैंक नहीं रहना चाहता है ज़्यादा टाइम के लिए। तो आज कुछ अच्छी खबरें आई हैं। अब टेक्निकली एक चीज़ आप यहाँ पे समझिए, यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये एक Yes Bank ने आज सपोर्ट जोन से सपोर्ट लिया। अगर आप डेली चार्ट में देखें, यहाँ पे जब गैप अप होने शुरू हुए थे बारह तेरह की जोन में, उसके बाद इसने इस एरिया में बहुत टाइम तक जो है कंसोलिडेट किया था, बहुत टाइम तक कंसोलिडेट किया था और उसके बाद ब्रेकआउट दिया था, फिर यहाँ पे कंसोलिडेट किया दो चार दिन और उसके बाद बड़ा ब्रेकआउट आया था। अब जब इसने गिरावट दिखानी शुरू करी इतनी सेल रेटिंग के द्वारा, Rights Issue जो आने वाला है जिसमें मोस्ट प्रोबेबली प्राइस जो है शेयर प्राइस से कम ही होगा, इस वजह से बड़े इन्वेस्टर जो हैं इस, इसके प्राइस को ज़बरदस्ती नीचे ले जाने की कोशिश कर रहे थे। मगर जैसा कि आपको पता है लोग सपोर्ट रेजिस्टेंस देख के ट्रेडिंग करते हैं, बाय सेल करते हैं, तो उन्होंने यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट देखा, इस वजह से हमें आज बाइंग हैपनिंग देखने को मिली है। अब इंपॉर्टेंट क्या होगा, इंपॉर्टेंट होगा कि क्या ये परसों भी सस्टेन रहती है मंडे को। बजट में क्या आएगा वो अभी तक नहीं पता, एनपीए वगैरह की बहुत सारी अस्थिरता है, मगर एक चीज़ आप बोल सकते हैं, Yes Bank लॉन्ग टर्म के लिए पॉजिटिव शेयर है। मैंने आपको बोला था बारह तेरह रुपये के रेट में दोबारा नहीं मिलेगा और मोस्ट प्रोबेबली जो एफपीओ है या Rights Issue है वो पंद्रह रुपये की रेंज के आसपास ही आना चाहिए, जिससे Yes Bank को ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या कर रहे हो भाई, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर दो। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।